जय Shri Krishna viewers, welcome to Astro Intelligence videos. दर्शकों, 2022 जा रहा है और हम 2023 में प्रवेश करने वाले हैं। मौसम भी बहुत अच्छा है। आज की वीडियो में हम ये जानने का प्रयास करेंगे डिफरेंट तरीकों से कि 2022 में हमारे अगल-बगल, हमारे एनवायरनमेंट में कौन-कौन सी एनर्जीज थी और 2023 में कौन सी नई एनर्जीज हमारे एनवायरनमेंट में हमें सराउंड करेंगी, हमें इन्फ्लुएंस करेंगी और 2022 में किन-किन एनर्जीज को हमें छोड़ना चाहिए। मगर दर्शकों, आज की ये जो वीडियो होगी मैं आपको बहुत डिफरेंट तरीके से समझाने वाला हूं और शुरुआत करूंगा मैं छोटी-छोटी एक दो कहानियों से। सबसे पहले दर्शकों, कहानी मैं आपको सुनाता हूं, वो कहानी है महाबली हनुमान की। जब महाबली हनुमान छोटे बच्चे थे तो एक दिन जब सुबह उठे और उनको सूर्य देव के दर्शन हुए, क्योंकि सुबह का उगता हुआ सूर्य, उनको लगा कि एक छोटा सा रेड एप्पल है और वो उस रेड एप्पल को खाने के लिए लालायित हो गए और उन्होंने सूर्य की तरफ यात्रा करनी शुरू कर दी। और वो जो स्टोरी है बहुत इंटरेस्टिंग है। सूर्य को जब मालूम पड़ा कि हनुमान उसको खाने के लिए आ रहे हैं तो सूर्य ने अपनी बॉडी को बढ़ाना शुरू कर दिया। और ये मजे वाली बात थी कि जैसे जैसे सूर्य भगवान अपने शरीर को बड़ा करते गए, वैसे वैसे हनुमान जो उस समय बाल अवस्था में थे, उन्होंने भी अपने शरीर को वैसे वैसे बड़ा करना शुरू कर दिया। और बाकी तो वो कहानी है कि अंत में सूर्य भगवान ने हार मान ली और हनुमान जी ने सूर्य को रेड एप्पल के फॉर्म में अपने मुंह में रख लिया और उससे क्या हुआ, पूरी दुनिया में अंधकार छा गया। और फिर बड़ी ऊर्जाएं जिसमें भगवान शिव, भगवान विष्णु, ब्रह्मा जी, ऐसी ऊर्जाओं ने हनुमान जी को समझाया कि आपके इस कदम से पूरी दुनिया में अंधकार छा गया है, सो ये बहुत अच्छा आपका निर्णय नहीं है, सो आप सूर्य भगवान को आज़ाद कर दीजिए ताकि पूरी दुनिया में प्रकाश फैले।
अब दर्शकों, ये कहानी मैंने आपको क्यों सुनाई है, इसके पीछे कारण यही है कि हम 2022 को क्रॉस करके 2023 में प्रवेश कर रहे हैं। और 2023 किसका है? 2023 को अगर हम न्यूमरोलॉजी के हिसाब से देखें तो ये केतु भगवान का है। दो जमा दो जमा तीन, सात नंबर, सात नंबर केतु का होता है। यानी कि हम देखें तो हम केतु से, केतु में प्रवेश कर रहे हैं और शुक्र की एनर्जी को साथ में लेकर हम कह सकते हैं कि हमारे डीएनए में, हमारे जेनेटिक्स में शुक्र है। मगर जब हम ज्योतिष शास्त्र की बात करते हैं तो ज्योतिष में Venus जो है वो केतु के बाद आता है। जो लोग नक्षत्रों की दुनिया को जानते हैं वो सब समझते हैं कि सूर्य से पहले शुक्र आएगा और शुक्र से पहले केतु, यानी कि ये लीनिएज इसी तरह से चलेगी कि पहले केतु आएगा, उसके बाद शुक्र आएगा और शुक्र की लीनिएज लेकर आत्मा शरीर के अंदर आती है। सो किसी भी चीज की दर्शकों जब हम शुरुआत समझने का प्रयास करते हैं, शुरुआत नई बिगनिंग हमेशा केतु देता है। केतु एंड भी है और केतु नई बिगनिंग भी है। मगर केतु की नई बिगनिंग में शुक्र हमेशा होता है। शुक्र के बिना वो बिगनिंग पॉसिबल नहीं है, क्योंकि नई बिगनिंग जब भी जीवन की या किसी भी चीज की नई क्रिएशन होगी तो क्रिएशन में 100% Venus को आना पड़ेगा। और इस साल क्या हो रहा है कि हम शुक्र की 2022 की उस ऊर्जा को, उस एनर्जी को अपने लीनिएज के फॉर्म में अपने साथ लेकर एंटर कर रहे हैं 2023 यानी कि केतु में। अब केतु को हम जानते हैं कि केतु डिटैचमेंट का प्लेनेट है, मगर केतु की जो ऊर्जा है ये जहां भी जाती है ये अपना झंडा गाड़ देती है। सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट एनर्जी अगर कोई है वो केतु की है। और केतु को अगर हम इस स्ट्रॉन्ग एनर्जी के फॉर्म में समझें, केतु हमारा क्या है? केतु हमारा पास्ट है। पास्ट के अंदर दर्शकों जो भी इंसान अपने पिछले जन्मों में जो कुछ भी अर्जित करके आता है वो उसका पास्ट होता है। और पास्ट ही हमारे प्रेजेंट का और हमारे फ्यूचर का प्लेटफॉर्म होता है। तभी तो कहा जाता है कि यह झंडा गड़ गया आपका, यानी आपकी शुरुआत इस झंडे से हुई और इस झंडे को आप जीवन भर यानी कि एक जीवन में आप छोड़ नहीं पाओगे। हालांकि केतु डिटैचमेंट का प्लेनेट है, तो कौन-कौन सी चीजें उस झंडे के साथ हमें पकड़ के रखती हैं, किन किन चीजों को हमें छोड़ना चाहिए। आज की वीडियो में हम 2023 की एंट्री में हम उन्हीं चीजों को जानने का, समझने का प्रयास करेंगे। दर्शकों, 2022 आप सब जानते हो कि कैसा साल था। हम ताजे ताजे कोविड से निकले थे। पूरी दुनिया एक ब्लॉक्ड एनर्जी की तरह फील कर रही थी कि सबको ऐसे लग रहा था कि सब जैसे बंधे हुए हैं। और जैसे ही कोविड से थोड़ी सी फ्रीडम मिली, सबको वो फ्रीडम इतनी बड़ी लगी कि सबने खुल के जीवन को जीना शुरू किया। आप देखिए, मैक्सिमम टूर्स एंड ट्रेवल्स हुए, मैक्सिमम लोगों ने मटेरियलिस्टिक चीजें खरीदी। आप अपने अपने घरों में झांक के देखिए, आपके सबके घरों में मैक्सिमम चीजें पिछले साल में आई हैं। आप सबसे ज्यादा घूमे फिरे हो और साथ में आपने अपने शरीर का भी ध्यान रखा है। सो 100% पिछला साल जो था वो Guru Shukracharya का था। और शुक्र जब भी आते हैं, शुक्र इसी तरह का एनवायरनमेंट देते हैं, कंफर्ट्स देते हैं, एंजॉयमेंट देते हैं, मगर साथ में शरीर को कैसे हम स्वस्थ रखें वो भी नॉलेज या एजुकेशन भगवान शुक्र ही देते हैं। सो चीजें भी आपने इकट्ठी करी, आप भी देख रहे हो, मैं भी नई गाड़ी में बैठा हूं, तो ये चीजें पिछले साल में हमने इकट्ठी करी। अब दर्शकों, चीजें तो इकट्ठी हो गई और शुक्र का स्वभाव भी ऐसा ही है कि शुक्र जब आएगा अपने साथ लग्जरीज, कंफर्ट्स चीजों को तो लेकर आएगा, मगर अब केतु में हम क्या शुक्र के उस फॉर्म को आगे लेकर जाएंगे? अब दर्शकों, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या शुक्र आगे कैरी फॉरवर्ड करेगा? अब यही चीज हम ज्योतिष शास्त्र के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे कि क्या शुक्र हमें 2023 में भी उसी फॉर्म में मिलने वाला है। अगर हम वैदिक ज्योतिष की बात करते हैं तो वैदिक ज्योतिष में 2023 का जो नंबर है वो नंबर 7 हो जाता है। और 7 नंबर दर्शकों किसका होता है? वो तो तुला राशि का होता है। अब तुला राशि किसकी है? वो तो शुक्र की है। तो अब आपके सामने बहुत इंटरेस्टिंग कॉम्बिनेशन बन गया। एक तरफ न्यूमरोलॉजी के हिसाब से 2023 केतु हुआ और ज्योतिष शास्त्र के हिसाब से 2023 का नंबर 7 हुआ जो कि तुला राशि का है। तभी आप देखिए तुला राशि के लिए ये साल बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। या तुला राशि का अगर हम उस ट्राइड की बात करेंगे जिसमें हम मतलब 159 कॉन्सेप्ट लेते हैं तो उसमें कौन-कौन सी आ जाएंगी? जेमिनाई, तुला और एक्वेरियस। तो ये साल दर्शकों इन तीन राशियों के लिए स्पेशल इंपॉर्टेंस वाला होने वाला है।
अब मैंने कहा था कि हम किन किन चीजों को रखेंगे, किन को पकड़ के रखें, किन को आगे कैरी फॉरवर्ड करें, उसको आपको समझना होगा। अब तुला राशि में आप सब जानते हो कि शनि जो है वो एक्सॉल्ट करते हैं। शनि की जो एनर्जी है वो सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट एनर्जी अगर कोई भी इंसान समझ सकता है वो तुला राशि का इंसान समझ सकता है कि शनि आपके जीवन में या एक साल जो आपको नेक्स्ट मिलने वाला है वहां पर सबसे ज्यादा इन्फ्लुएंस करने वाले हैं। और शनि, आप सब जानते हो कि शनि भगवान कैसे हैं, वो तो साधक हैं, वो तो डिसिप्लिन देने वाले हैं, वो तो हार्डवर्क करवाने वाले हैं, वो तो पेशेंस देने वाले हैं, और सबसे बड़ी बात आपको अनुशासन में रखने वाले हैं। सो, जब हम 2023 में एंटर करें तो इस अनुशासन के साथ, इस पेशेंस के साथ, इम्पल्सिवनेस को अपनी छोड़कर, उस घूमने फिरने वाली प्रवृत्ति को, उस चीजों को इकट्ठे करने वाली प्रवृत्ति को, यानी कि शुक्र का वो डायमेंशन जो आपको पकड़ता है, जिसमें आपकी इंटेलिजेंसेस आती हैं। सो खाने पीने से लेकर अपने अगल बगल का जितना एनवायरनमेंट आपका है उसमें आप अनुशासन लेकर आइए। और इसीलिए आप देखिए कि हम कैसे प्लेनेटरी एनर्जीज के साथ 2023 में एंटर करेंगे। शनि कहाँ है? शनि दर्शकों अभी अपनी मूल राशि यानी कि कैप्रिकॉर्न में है, और उसके बाद थोड़ी देर के बाद यह राशि परिवर्तन होकर शनि भगवान जाने वाले हैं अपनी दूसरी राशि, जहां पर वो राहु के साथ जाएंगे। तो वो राशि कौन सी होगी? वो एक्वेरियस की होगी। मैंने पहले कहा जेमिनाई, तुला और एक्वेरियस। शुक्र रहेगा, मगर शुक्र को डिसिप्लिन के साथ, उस डिसिप्लिन को जो शनि द्वारा मिलता है, वो साधना, साधना हमेशा हम सबको करनी होगी। अब थोड़ी सी दर्शकों यहां पर जैसे कहानी की बात होती है, कहानी को ही थोड़ा और आगे बढ़ा लेते हैं। उस कहानी को समझने के लिए आपको दोबारा से मैं केतु के अंदर लेकर जाऊंगा। अब केतु को हम कहते हैं, केतु हमारा मूल है, हमारा मूलाधार है। अब कोई भी इंसान, कोई भी जातक जो इस दुनिया में आता है जीवन लेकर, उसकी ऊर्जा कहां पड़ी होती है? मूलाधार चक्र में पड़ी होती है। मूलाधार चक्र में वो एनर्जी कैसे पड़ी होती है? लेटेंट फॉर्म में, अभी एक्सप्रेस नहीं हुई, लेटेंट फॉर्म में पड़ी है। उस एनर्जी को हमें एक्टिवेट करना होता है, उसे इग्नाइट करना होता है, उसे जलाना होता है। और जलाना किसका है? कौन सी चीज हमें जलाने में हेल्प करती है? वो दर्शकों है अग्नि।
तो मूलाधार के अंदर अग्नि लेटेंट फॉर्म में पड़ी है, हमें उस अग्नि को प्रज्वलित करना है। और वैसे भी केतु क्या है? केतु कुजवत है, मंगल की तरह है। और मंगल क्या है? मंगल अग्नि ही तो है, फायर ही तो है। सो नेक्स्ट ईयर वो फायर का इन्फ्लुएंस आपको मिलेगा जो मंगल के साथ है। अब ये मैंने आपको प्रॉमिस किया था मैं कहानी के फॉर्म से आपको समझाऊंगा। अब वो कहानी कौन सी है? अब वो कहानी ये है कि जब भगवान राम लंका जाने के लिए उन्होंने अपनी सेना बना ली, वानर सेना इकट्ठी हो गई, जामवंत वगैरह उनके सेनापति बन गए, सब लोग इकट्ठे हो गए कि अब हमें लंका के ऊपर चढ़ाई करनी है। अब लंका और भारत के बीच में पानी था। अब उस पानी को लांघने के लिए अब क्या किया जाए? तब सब एक दूसरे के मुंह की तरफ देख रहे हैं। सबको मालूम था कि हनुमान जी के अंदर इतनी शक्ति है कि ये कुछ भी कर सकते हैं। अब सबने हनुमान जी को कहा कि आप कुछ करिए, तो हनुमान जी कहते भगवान मैं क्या कर सकता हूं यहां पर। और उस समय आप देखिए जामवंत जी ने क्या कहा। जामवंत जी ने हनुमान जी को याद करवाया कि आपके अंदर कितनी शक्तियां हैं, आप भूल गए हो, वो शक्तियां आपके अंदर सो गई हैं। और जैसे ही जामवंत जी ने उन शक्तियों के बारे में हनुमान जी को बताया, वो शक्तियां जागृत हो गई। दर्शकों, कहानी का ये एक रूप है, आप ये समझिए, आप सबके अंदर ये एनर्जीज पड़ी हैं, सिर्फ आपको उन एनर्जीज को जागृत करना है, याद करना है। और ये जो याद का संबंध है, ये क्या है? ये केतु ही तो है, यही हमारा पास्ट है। पास्ट में हम अपने अंदर बहुत सी ऊर्जाएं लेकर पैदा होते हैं, मगर हम भूल जाते हैं कि हमारी एनर्जी कैसी है। सो कोई जामवंत हमें चाहिए, कोई गुरु हमें चाहिए जो हमें यह बताए कि आपकी उस ऊर्जा को कैसे इग्नाइट करना है। सो यहां पर केतु और मंगल जब मिलते हैं दर्शकों, तो ये क्या बन जाते हैं? ये महाबली हनुमान बन जाते हैं, बजरंग बली बन जाते हैं। सो दर्शकों, जो अगला साल है, आप बजरंग बली की आराधना करिए, बजरंग बली की उपासना करिए। जहां जहां भी आपको बजरंग बली के रूप दिखाई दें, वहां जाइए, वहां माथा टेकिए, उस एनर्जी को अपने में आत्मसात करिए और उस एनर्जी से अपने पुराने पास्ट में इकट्ठी की हुई ऊर्जाओं को जागृत करने का मंत्र जानिए। और जो दर्शक ये करेंगे, अब मैं आपको यहां पर बता देता हूं दर्शकों, नेक्स्ट ईयर की शुरुआत अगर आप सालासर जाते हैं, वहां जाकर आप बजरंग बली हनुमान को उस मंत्र के द्वारा जागृत करने की कोशिश करते हैं तो आपके अंदर जो शक्ति आपके मूलाधार के अंदर सोई हुई पड़ी है वो जागृत हो जाएगी। और 2023 का जो साल है, जिसे हम केतु का साल कहकर बहुत से दर्श-, लोग डराने का खेल कर रहे हैं, तो यहां पर दर्शकों आपको डरना नहीं है, केतु को जानना है, क्योंकि केतु को जैसे ही आप एक्टिवेट करोगे, बजरंग बली की उस सोई हुई ऊर्जा को जागृत करोगे, तो क्या होने वाला है दर्शकों। इंटरेस्टिंग है कि आप कहां एंटर करोगे, शनि भगवान कहां हैं, आपके एक्वेरियस में तो हैं। केतु को एक्टिवेट करते ही राहु अपने आप दर्शकों एक्टिवेट हो जाएगा। और राहु की एक्टिवेशन कहां पर है? शनि के साथ है। यानी जो कर्म, अच्छे कर्म आप करोगे तो 2023 में आपको उसका फल मिलने की पूरी पूरी संभावना है। एक तो दर्शकों बात हो गई ये कि आप यहां पर राहु के माध्यम से उस एनर्जी को जागृत कर सकते हो, अचीवमेंट्स ले सकते हो। मगर दर्शकों एक यहां पर मैं आपको थोड़ी सी वार्निंग देना चाहता हूं कि 2023 की जो शुरुआत है ये थोड़ी सी नेगेटिव ऊर्जा के साथ हो रही है। और वो क्या है कि मरकरी जो हमारी बुद्धि का बताने वाला है, वो प्लेनेट वो प्लेनेट रेट्रोग्रेशन में है। रेट्रोग्रेशन को बहुत से लोग आपको डराएंगे कि रेट्रोग्रेशन आपकी बुद्धि वक्री हो जाएगी, टेढ़ी हो जाएगी, उल्टी हो जाएगी, ऐसी बातें करेंगे। मगर दर्शकों यहां पर आपको समझना है कि मरकरी और Venus एक ही जगह पर, एक ही नक्षत्र में होंगे। मरकरी का यहां पर रेट्रोग्रेशन आपकी बुद्धि को आत्मकेंद्रित करेगा, इंट्रोवर्शन की तरफ लेकर जाएगा, ताकि आपकी बुद्धि उस शुक्र के रूप को समझे जो शुक्र हम पीछे से कैरी फॉरवर्ड करके ला रहे हैं, मगर हमें उसमें इंटेलिजेंस नहीं दिखानी, हमें उसको पकड़ के नहीं रखना, सिर्फ शुक्र को ही अपने जीवन का माध्यम नहीं बनाना। शुक्र का जो अगली डायमेंशन है, क्योंकि दर्शकों जब शुक्र अपने किसी भी, मैं स्पेशली Guru Shukracharya की बात कर रहा हूं, Guru Shukracharya जब भी अपने किसी शिष्य को एजुकेशन देते थे, वो क्या कहते थे कि आप साधना करो, Shukracharya की एडवाइस, उनकी नॉलेज साधना ही थी। सो, आपको शुक्र की उस डायमेंशन को अपनी इंट्रोवर्टेड बुद्धि के साथ समझना होगा कि एक्चुअल में शुक्र क्या है। और शुक्र को जिसने भी समझना है तो बेस्ट शुक्र समझने के लिए तुला राशि को समझ लीजिए। तुला राशि 2023 में सात नंबर है ही। सो आपको समझ आना भी मुश्किल नहीं होगा कि यह एनर्जी आपको मिलने वाली है। सो दर्शकों, शुक्र के उस रूप को समझिए, प्योर फॉर्म में शुक्र को समझकर अपने अंदर बैठे बजरंग बली को एक्टिवेट कर लीजिए और अगला साल उन संभावनाओं तक पहुंच जाइए जिसको हम कहते हैं इनफाइनाइट, क्योंकि बजरंग बली की कोई लिमिट नहीं है। बजरंग बली की ऊर्जा इनफाइनाइट है, अनलिमिटेड है, वो तो सूर्य भगवान को भी निगल सकते हैं। सो अपने अंदर सोई हुई उन ऊर्जाओं को जगाने के लिए अब आपको एक साल मिलने वाला है और मैं आपको उससे पहले ही मोटिवेट भी कर रहा हूं, प्रेरित भी कर रहा हूं और ये भी वायदा करता हूं कि अगले साल में आपको जहां कहीं मेरे मार्गदर्शन की जरूरत होगी मैं आपके साथ ही रहूंगा, ताकि आप 2023 के साल में बढ़िया से बढ़िया अचीवमेंट्स कर पाओ। सो दर्शकों, अगली वीडियो तक बहुत बहुत आशीर्वाद, बहुत बहुत प्यार। बाकी जो दर्शक हमारे साथ इस यात्रा में जुड़ना चाहते हैं तो सबसे पहले दर्शकों आप क्या करिए, Astro Intelligence जो कि मेरा नहीं हम सबका आपका चैनल है, इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और कुछ दर्शकों की शिकायत थी कि सर आपकी नोटिफिकेशन नहीं मिल पाती, तो उसके लिए दर्शकों आप बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि बेल आइकन दबाने के बिना नोटिफिकेशन ज़रूरी नहीं है कि आप तक पहुंच जाए। सो बेल आइकन भी दबाएं। और जो दर्शक हमारे इंस्टीट्यूट में एजुकेशन लेना चाहते हैं या मुझसे अपने चार्ट एनालाइज करवाना चाहते हैं, उन सभी के लिए मेरा एक ही फ़ोन नंबर है, that is nine triple eight one six double four eight zero. उसी के माध्यम से आप मुझसे संपर्क स्थापित कर सकते हैं। सो अगली वीडियो तक दर्शकों, बहुत बहुत आशीर्वाद, बहुत बहुत प्यार।